Today's Topic is Principles of Plant Layout First Point is Principles of Minimum Movement इसका मतलब है कि हम जो plant layout कर रहे हैं यह जाहा था कि अर्रेंजमेंट तो हम इस तरीके से अर्रेंजमेंट करें ताक कि हमारा चाहे किसी भी रॉमेटीरियल का हो हमारी मैन का हो हमारा जो डिस्टेंज है, हमारा जो टाइम है वो उसमें बचना चाहिए, movement हमारा जितना कम से कम हो, उतना ही हमारा layout जो है, वो effective होता है second point is principle of space utilization, that means कि जितनी जाता हमारे पास space available है, उसको हम effective use करें, ऐसा ना करें, कि हमने एक machine बहुत बड़ी थी, उसको अलग तरीके से लगाया, ठीक है, दूसरी machine जो उसके पास होनी चाहिए दी लेकिन उसको हमने ढंग से नया लगा कि बहुत दूर लगा दी, यानि कि space थो हम हमारा space utilization, third point is principle of flexibility, जो भी layout हम adopt करें, वो इस तरीके से होना चाहिए, कि हमारा जो flexibility है, वो होनी चाहिए, हमारी machines जहां हमने ली है, हमारा material है, वो सब flexible होना चाहिए, requirement के recording, हमारे time के recording हम इसको change कर सके, next is the principle of interdependence, that means कि जो भी आगे हमने arrangement किया है, वो दूसरी के उपकर interdependent हो जो प्रोड़क्त मशीन के बाद दूसरी मशीन अवलेबल होनी चाहिए, वो दूसरी के पास पास हो, ऐसा ना हो कि बहुत दूर दूर हमने रख दिये, तो interdependency होनी चाहिए, next is the principle of overall integration, that means कि एक सेंट्रलाइस होना चाहिए, इस overall integration मतलब है कि सेंट्रलाइस होना चाहिए, ए next is the principle of safety, that means कि हम जो भी lay-off कर रहे हैं, वो हमारे workers की point of view से safe होना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि हमने कोई machines, hazardous थी, उसकी proper arrangement नहीं किया, और हमने machine को ऐसी रख दिया, तो वो workers के point of view से विकार पहेगा, next is the principle of smooth flow, smooth flow का मतलब है कि कोई भी bottleneck नहीं आनी चाहिए, कोई भी किसी भी त economy, that means कि ये layout जो है, वो हमारा economically sound हो कि मैंने हमारी cheapest cost लगे उसमें, principle of supervision, that means कि layout ऐसा हो रहे है कि जिसमें हम easily machine machine का रहे हैं इस तरीके से हैं कि हम proper जाके गूम के, मतलब, supervise कर सकें चीजों को, next is the principle of satisfaction, that means कि जो भी हमने arrangement किया है, उसमें मशीन पे काम करने पर, workers को पूरे दिन से महां पर काम करें, तो उनने बोर्डम फिल नहीं होने चाहिए, उनका employee moral बढ़ना चाहिए, वो satisfied हो आपे worker के, अपनी working condition से, next is the types of plant layout, अब types में हमारे पर तीन तरीके के types हैं, product layout, process layout and the combination layout, product layout का मतलब है कि हम product base, हम को भी layout manage करे, suppose में को प्रड़क अनाना है, मेरी company में 4-5 बनते हैं, तो मैं product layout को कर सकती हूँ, हर एक product की अपनी अलग-अलग requirements है, तो उसके according में उसकी चीज़े manage करूंगी, उसके according layout बनाऊंगी, इसी के आगे हम यहां पर advantages, disadvantages यह भी नहीं है, कोई problem होतो आप पूछ लेजएगा, उसके बाद यहां पर हमारा process layout उसको फंक्शनल layout बोलते हैं, suppose अगर हम mass production करना है, तो हमने process देख लेकि इस process के थूँ हम अपना layout बनाना है, ठीक है, कि हमें suppose mass production करना है, जाप production करना है, तो वो हमारा process है, उस process को हम से लेक करना है, उसके बाद इसके आगे advantages and disadvantages है, last combination layout, sorry, second last combination layout, यहां पर क्या है हमारा, कि हमें दोनों को combination use कर सकते है, suppose मेरी company ऐसी है, जैसे actual है, बहुत सारे varieties भी है, लेकिन इतनी जादा variety है कि हम हर एक के लिए product layout नहीं कर सकते हैं, तो हमारा process layout पे भी work करना पड़ेगा, यानि कि ऐसी जगे पे हमें दोनों combination को use करना पड़ता है, इसे हमारा last है, third unit का point, that is the fixed position layout, इसका मतलब है कि हमने stationary कर दिया है, कि हम सालों से एक ही product बनाते आ रहा है, उसी product को मनाएंगे कभी हमें कोई change करने की requirement नहीं है, उस case में हम fix layout की तरफ work करते हैं, यहां पे machine, material, men, सबका arrangement हमने fix कर दिया, इसी तरीके से work होगा, बस, अब इस एगा, okay, good luck, thank you.